जो petitioners को आज मौका नहीं मिल पाया है वो एक returns and options जो है आज शाम तक कोट के आगे email के तुरूट को देंगे और बाकी जो है कल respondents, भारसरकार और NTA की जो है उनके arguments को सोना जाएगा पूरे examination system में leakage है और अगर एक student ने भी leakage किया है और widespread है तो उसका impact पूरे देश पर है उन्होंने बोलाए कि अगर थोड़े से भी बच्चे हैं जिनको ये benefit दिया गया है तो शायद re-neet होना बहुत अवश्यक है to maintain the sanity of the exam ये direction दिया है कि जो re-neet मांग रहे हैं जिनके सुनवाई नहीं हो पाई है उनको एक half page का written submissions फाइल करने के लिए बोला गया है लंच से पहले जो है वो सारा data जो result डिकलेर करा गया था उससे related data को analyze करा गया कोट के आगे बताये गया सीकर और बाकी सारी चीजों को लेकर कि किस तरीके सीकर में unprecedented hike थी और एक जो question physics का question है उसकी वज़े से top rank पे 400% की inflation थी उसके बारे में भी discussion हुआ सब को सुनने के बाद कोट ने बोला है कि जो petitioners को आज मौका नहीं मिल पाया है वो एक returns and options जो है आज शाम तक कोट के आगे email के थूर कोट को देंगे और बाकी जो है कल respondents भारत सरकार और NTA की जो है उनके arguments को सोना जाएगा और उसके बाद final decide होगा सुप्रीम गोट में आज hearing का petitioner को जांस दिया गया था वो आज last day था और उस hearing के अंदर हमारी जो आज mainman मुद्दे थे पटना वाली F.I.R. के अंदर जो report कॉल की गई है या फिर राजिस्थान में सीकर वाला मुद्दा हो गुजरात वाला हो जो increase हुआ है result में जहां पर suspicions आये हैं जो हमने data analytics के हिसाब से कोट को बताया कि जो starting से हम कह रहे हैं वो sufficient है इस बात को कहने के लिए कि पूरे examination system में leakage है और अगर एक student ने भी leakage किया है और widespread है तो उसका impact पूरे देश पर है और इस मुद्दे को लेकर के जो supporting evidences हैं वो सारे कोट के सामने दुबारा in brief रखे गए हैं अब कल NTA का जो defense है NTA के जो repeal arguments है वो होने है और आज जो भी हमारे prime मुद्दे थे जो हम evidences दे सकते थे कोट पर हमें लगता है वो sufficient है इस बात को बताने के लिए कि widespread leakage है सोशल मेडिया के उपर है इसका impact पूरे exam के उपर है आज Honorable Supreme Court of India ने दो issues पर petitioners के arguments सुने पहला reneet था जिस पर petitioners ने अपने arguments conclude किये और उन्होंने basically ये कहा कि ये बताया नहीं जा सकता कि जो leak है वो कितना pervasive है और कहा तक बच्चों को उसका benefit मिला है उसके basis पर उन्होंने बोलाए कि अगर थोड़े से भी बच्चे हैं जिनको ये benefit दिया गया है तो शायद reneet होना बहुत अवश्यक है to maintain the sanity of the exam दूसरे विशह पर Supreme Court ने हमें सुना कि जो atoms वाला question है उसमें क्या दो answers सही हो सकते हैं कि ने Supreme Court का ये मानना था question पढ़ने के बाद कि दो answers शाहिद नहीं सही हो सकते हैं और वो mutually exclusive है उसके basis पर उन्होंने IIT Delhi को direct किया है कि वो एक committee बनाए और बताएं कि कौन सा answer सही है और उसके basis पर orders इशू होंगे जैसा कि NTA ने अभी हमको data provide किया है माननी अदालत के direction पे तो उस data का हम लोगों ने analysis किया और उसमें जो भी irregularities थी वो सारी court के सामने हमने point out की है उस data के basis पे हम ये कह दिखाना चाह रहे हैं को ये दर्शाना चाह रहे हैं कि paper leak हुआ था और आज की date में हम ये assertion नहीं कर सकते कि वो paper leak किस level पर हुआ था अभी उसकी investigation जा रही है तो हमारा ये मानना है कि अगर आपको ये लग रहा है NTA ने पहले admit किया फिर deny किया फिर admit किया तो हमारा ये कहना है कि अगर paper leak हुआ है तो आपको ये test re-neet करवाना चाहिए ये test दुबारा होना चाहिए ये दो मुख्य मुद्दे थे जिन पर सुनवाई हुई है क्योंकि data अगरा पूरा दिखाया गया माननी अदालत को उसमें थोड़ा सा समय लगा आज माननी अदालत में दो direction दिये है एक तो ये है कि एक question था एक petition में question के ऊपर एक सवाल उठाए गए थे कि ये question के दो possible answers है तो माननी Supreme Court ने IIT Delhi के directors को request किया है कि आप में इन में सो जो सही answer है वो कल 12 बज़े तक हमको अवगत कराए कि क्या इसमें से सही answer है option कौन सा सही है और दूसरा ये direction दिया है कि जो नीट मांग रहे हैं जिनके सुनवाई नहीं हो पाई है उनको एक half page का written submissions file करने के लिए बोला गया है